डियर स्टूडेंट्स, चलिए आइए हम लोग क्लास टेंथ के सब्जेक्ट Science को पढ़ते हैं, जो NCERT बुक को हम लोग फॉलो करते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं, हम लोग पिछले क्लास में प्रकाश के परावर्तन अपवर्तन के चैप्टर को पढ़ रहे थे, उसके एक टॉपिक्स को सीख रहे थे, लेंस के भाग। ठीक है, तो लेंस के भाग को पढ़ रहे थे कि उसी टाइम लाइट्स की कुछ प्रॉब्लम आ गई थी, तो बोर्ड पे हम उसको एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे। ठीक है, और अभी भी लाइट की प्रॉब्लम है, इसीलिए हम आपके आई टू आई कॉन्टैक्ट नहीं आ पा रहे हैं। मेरा मतलब कि बोर्ड पे जो वीडियो शूट हो नहीं हो पा रहा है लाइट के वजह से, क्योंकि नेचुरल फेनोमेनन के वजह से लाइट इम्प्रूव हो जा रही है, कट जा रही है, तो उसका कुछ ना कुछ प्रॉब्लम झेलना पड़ रहा है। तो चलिए इसी को देखते हुए हम आपको अपने नोटबुक पे ही समझाने का प्रयास कर रहा हूँ, तो प्लीज़ आप इसे समझें। तो लेंस के भाग को हम लोग जितने भी पॉइंट्स हो सकता था उसको हम लोग लिख चुके थे। ठीक है, लेंस के भाग में हम लोग एरो देकर बहुत सारे पॉइंट को लिखे थे, लेकिन समझ नहीं पाए थे। तो चलिए आज हम लोग उसको देखते हैं। तो सबसे पहले लेंस के जो भाग आप पढ़ रहे थे, चूँकि इस भाग को आप पढ़ चुके हैं, लेंस लिख चुके हैं, मतलब लेंस के सिर्फ हम लोग को समझना है आज। तो इसमें हम लोग ये लिखे हैं कि लेंस चाहे कोई भी हो, उत्तल हो चाहे अवतल हो, यानी कि उत्तल तो जानते हैं ना कि ऐसा उत्तल होता है और अवतल ऐसा होता है, बीच में पतला और किनारे में मोटा होता है, उसको हम लोग बोलते हैं अवतल, और ये हो जाता है उत्तल। तो आप देख पा रहे होंगे पहला जो पॉइंट लिखे हैं कि कोई भी लेंस हो चाहे उत्तल ही क्यों ना हो, दोनों पृष्ठ गोलीय होता है, क्योंकि ये भी एक गोला का भाग है। गोला तो जानते ना है, ऐसे होता है गोला। तो उत्तल का दो गो पृष्ठ है, एगो इधर वाला एक ठो इधर वाला, तो ये भी एक गोला का भाग है और ये भी एक गोले का भाग है। तो यही बात लिखा गया है कि उत्तल हो या फिर अवतल हो, इसका दोनों पृष्ठ क्या होते हैं, गोलीय होते हैं, जो कि हम लोग लिख चुके हैं। ठीक है, ये वाला भी गोलीय, गोले का एक भाग है, ये भी एक गोले का भाग है, इसलिए दोनों क्या है, एक गोलीय पृष्ठ है। अगर हम बात करते हैं अवतल का, तो अवतल लेंस ऐसे ही ना होता है, अवतल लेंस ऐसे ही होता है। ठीक है, अब ये अवतल लेंस है, तो अवतल लेंस में भी आप ये वाला चीज को देख रहे होंगे, दोनों सतह, एक ये सतह हुआ और एक ये सतह हुआ, तो दोनों सतह क्या है, एक गोले का ही भाग है, क्योंकि गोले ये भी एक गोला से बनता है और ये भी एक गोले से बनता है। तो कुल मिलाकर ये देखा जा रहा है कि उत्तल हो चाहे अवतल हो, इसका जो दोनों पृष्ठ होता है वो कैसे होते हैं, गोलीय होते हैं। ये बात तो समझ गए। और आपको जानना चाहिए कि लेंस में दो गो वक्रता केंद्र होता है, और हम लोग तो दर्पण में पढ़े थे ना कि वक्रता केंद्र होता है जिसको सी से सूचित करते हैं, ठीक ना। वैसे ही आपको जानना चाहिए कि लेंस चाहे कोई भी हो, उत्तल हो चाहे अवतल हो, इसको में भी कितना वक्रता केंद्र होगा, दो को। एगो को सी वन बोलेंगे, एगो को सी टू बोलेंगे। वक्रता केंद्र को हम लोग सी से सूचित करते हैं, जानते हैं ना। तो अब सी से सूचित करते हैं तो आपको जानना चाहिए कि लेंस में दो गो वक्रता केंद्र होता है, जिसको सी वन बोलते हैं और एक तरफ को सी टू बोलते हैं। ऐसा नहीं है कि अवतल में नहीं होगा, आपको जानना चाहिए कि अवतल में भी दो गो वक्रता केंद्र होता है, एक को बोलते हैं सी वन, एक को बोलते हैं सी टू। समझ में आ रहा है? चलिए आगे बढ़ते हैं। किसी लेंस में दोनों के दोनों वक्रता केंद्र से गुजरने वाला एक काल्पनिक सीधी रेखा को काल आ, क्या बोलते हैं, लेंस का मुख्य अक्ष कहते हैं। अब चलिए, अब हम लोग लेंस के बारे में जरा अच्छा से देखें तो लेंस के भाग का जो आप बात लिखे हैं ना, उसमें आप फिगर बनाइएगा। कैसा फिगर? तो एक उत्तल का फिगर बनाइएगा, ठीक है। उत्तल ये कौन सा लेंस है? तो ये उत्तल लेंस है, ठीक है। अब आपको जानना चाहिए, सबसे पहले ये जानना चाहिए कि चूंकि एक गोलीय सतह ए है और दूसरा गोलीय सतह ये है, और इसका बीच का पॉइंट क्या है, बीच का पॉइंट को हम लोग ओ बोलते हैं, पता है ना। और इस ओ को हम लोग प्रकाशिक केंद्र कहते हैं। इसको क्या बोलते हैं? प्रकाशिक केंद्र। यानी कि लेंस में प्रकाशिक केंद्र होता है, जैसे दर्पण में ध्रुव होता है ना पी, वैसे ही लेंस में क्या होता है, प्रकाशिक केंद्र होता है, जिसको हम लोग ओ से सूचित करते हैं, ठीक है। अब क्या है कि देखिए, एक ये वाला भाग है, तो ये वाला जब उत्तल लेंस बनाते हैं तो ये वाला एक गोला ये बन रहा होगा और एक गोला का ये बन रहा है, यानी कि दो गोला के मिलने से, यानी कि जब दो गोला अगर आप ऐसे बनाएंगे तो बीच वाला एक उत्तल लेंस बनता है, देख रहे हैं, यही ना उत्तल लेंस है। अब अगर मान लिया जाए कि ये किसका भाग है, तो इस गोले का भाग है, मतलब कि इसका सेंटर होगा कुछ, और ये वाला जो भाग है इसका सेंटर होगा। इसी तरीके से हम ये बोलते हैं कि जब इससे एगो सेंटर, यानी कि अगर कोई प्रकाशिक केंद्र से कोई अक्ष पास करेगा तो इससे इसका सेंटर इधर होगा, जिसको हम लोग सी वन बोलते हैं। ये सी वन, ये वाला जो केंद्र है किसका है, तो ये वाला गोला का ये केंद्र है जिसको सी वन कहते हैं। ये वाला जो गोला बन रहा होगा तो इसका केंद्र कहीं इधर होगा, जिसको हम लोग सी टू बोलते हैं, ठीक है। अब एक सी वन यहाँ है, एक सी टू यहाँ है। सी टू किसके लिए, तो सी टू इसके लिए।
इसके लिए सी टू और ये सी वन किसके लिए, तो इसके लिए, क्योंकि एक गोला इधर बनेगा तो उसका केंद्र ये होगा और एक गोला ये वाला बनेगा तो इसका सी केंद्र इधर होगा, इसीलिए इसको सी वन बोलते हैं, इसको सी टू बोलते हैं। और सी वन और सी टू को मिलाने वाली जो रेखा होती है वो कहलाती है लेंस का मुख्य अक्ष। इसको हम लोग बोलेंगे लेंस का मुख्य अक्ष, ठीक है। अब ये लेंस का तो मुख्य अक्ष होगा। अब जैसा कि हम लोग जानते हैं कि इसमें दो फोकस भी होते हैं, एक एफ वन होता है और एक एफ टू होता है। मतलब जैसे सी वन हुआ उधर ही बीच में एफ वन हुआ, यानी कि कोई भी लेंस हो उसमें दो गो एफ हो, दो गो सी वन सी टू होता है, दो गो केंद्र होता है और दो गो एफ वन और एफ टू होता है, यानी कि दो गो फोकस होता है, ठीक है। यानी कि कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो आपको जानना चाहिए कि कोई भी लेंस हो, जैसे कि मान लिया उत्तल लेंस है, उत्तल लेंस में प्रकाशिक केंद्र होता है, उत्तल लेंस में दो गो फोकस दूरी होता है, एक एफ वन और उसके पीछे एफ टू होता है, एक उसके आगे सी वन तो उसके पीछे सी टू होता है। अब सी वन सी टू का मतलब समझ रहे हैं ना, जिस गोले का भाग होता है, ये भी एक गोला का भाग है, ये वाला गोला का केंद्र है और ये ये वाला केंद्र का है, यानी कि इस गोले का केंद्र सी वन है और इस गोले का केंद्र सी टू है। तो इस तरीके से हम लोगों को जानना चाहिए कि ये लेंस के भाग होते हैं। ये तो उत्तल लेंस में है, तो आप लेंस के भाग जो लिखे हैं इस फिगर को उसके नीचे बनाइएगा। अच्छा, जरा हम बात करते हैं कि अगर मान लिया अवतल लेंस रहता तब क्या होता। तो अब हम लोग बनाते हैं एक अवतल लेंस। ये हुआ एक अवतल लेंस, थोड़ा सा ऐसा बनाइएगा कि दोनों तरफ बराबर दिखे, यहाँ पे बड़ा छोटा हो गया। अच्छा, इसमें भी क्या होता है, एक प्रकाशिक केंद्र होता है जिसको ओ बोलते हैं, और ए भी पास करता है बिल्कुल स्ट्रेट लाइन। चूंकि मेरे से ये चूंकि शूट भी करना पड़ रहा है, एक हाथ से फ़ोन भी पकड़ना पड़ता है, तो इसलिए तिरछा हो जा रहा है। आप इंच की सहायता से और पेंसिल की सहायता से फिगर जो है बिल्कुल फ्रेश बनाइएगा। तो अब देखिए ये वाला भी एक गोलीय सतह है, तो इसका भी केंद्र इधर होगा, तो इसको बोल लीजिए सी वन, ठीक है। और इसका एक केंद्र होगा, इसको बोल लीजिए इधर कि कहीं सी टू होता होगा, यानी कि कोई भी लेंस हो। और अभी हम लोग कौन सा लेंस ले रहे हैं, अवतल लेंस, ठीक है। तो अवतल लेंस है, अवतल लेंस का एक तरफ सी वन है और दूसरे तरफ सी टू है। इसका एक तरफ इधर एफ वन होगा और एक तरफ एफ टू होगा।
ठीक है। अब आपको जानना चाहिए कि C1 और C2, C1 और C2 क्या है, तो C1 और C2 दो वक्रता केंद्र हुआ अवतल लेंस का। F1 और F2 क्या है, तो F1 और F2 दो गो फोकस दूरी हुआ, ठीक है। अब एक चीज और, अक्सर हम लोग C1 के जगह पे 2F1 भी लिखा हुआ देख सकते हैं आप। और जब आप बुक देखिएगा तो वहाँ 2F1 और 2F2 लिखा हुआ रहता है। तो जरा इसका मीनिंग समझिएगा कि हम C1 को 2F1 बोलते हैं, क्यों बोलते हैं? क्योंकि अब अब हम लोग जब दर्पण पढ़ रहे थे तो यही ना केंद्र से लेकर और P तक की दूरी को वक्रता त्रिज्या R बोलते थे, नहीं? और R बोलते थे तो R का फार्मूला क्या होता था, 2F होता था, R बराबर 2F। समझ में आ रहा है ना? यही वजह से आप कभी-कभी बुक में क्या देखते होंगे कि C1 के जगह पे 2F1 भी रहता है और C2 के जगह पे 2F2 भी रहता है, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक की दूरी R कहलाया और R का फार्मूला 2F। तो इसीलिए आप एक चीज़ को लिखिएगा कि जहाँ C2 है उसके ब्रैकेट में इसको 2F2 भी बोलते हैं और इसको 2F1 भी बोलते हैं। तो इन चीज़ों का भी जिक्र आप जरूर करिएगा फिगर में। और लेंस के भाग के नीचे जो लिखे हैं उसके नीचे ये दोनों फिगर बनाना है, अवतल लेंस बनाना है और फिर उत्तल लेंस बनाना है, दोनों एक दूसरे के नीचे बनाइएगा। और इस C1 की जगह पे जैसा कि हम लोग बोलें कि आप 2F1 भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये फार्मूला होता है R बराबर 2F, तो यहाँ लिख सकते हैं 2F2, ठीक है। तो ये हो गया F2, ये हो गया 2F2, या C2 भी बोलिए या फिर 2F2 बोलिए, दोनों बात क्या है, सेम है, क्योंकि हम लोगों को बुक में ये 2F1 का ही जिक्र है, हालांकि इसको C1 भी बोल सकते हैं। तो इस तरीके से हम लोग लेंस के भाग को आज समझ गए। चलिए हम लोग उसके आगे पढ़ते हैं। अब उसके आगे जो टॉपिक्स है वो हम लोग देखते हैं कि आगे का टॉपिक्स क्या है। तो अब उसके नीचे टॉपिक देंगे, लिखा जाए लेंस द्वारा प्रतिबिंबों का बनना। टॉपिक क्या देंगे, लेंस द्वारा प्रतिबिंबों का, प्रतिबिंबों एक साथ बनना, ठीक है, लेंस द्वारा प्रतिबिंबों का बनना। अब हम लोग जैसे कि हम लोग दर्पण में देखते थे ना, आप समझ पा रहे होंगे, दर्पण में देखते थे कि प्रतिबिंब कैसे बनता है, उत्तल दर्पण में कहाँ कहाँ बनता है, किस किस सिचुएशन में बनता है, अवतल दर्पण में कैसे कैसे बनता है, कहाँ पर वस्तु रखते हैं तो कहाँ पर उसका प्रतिबिंब बनता है, उसका साइज कैसा होता है, आभासी बनेगा कि वास्तविक बनेगा, आपको हम याद करवा चुके हैं, आपको याद करना पड़ता है। अब आइए आते हैं हम लोग, ये जो टॉपिक्स है उसका मतलब यही है कि लेंस द्वारा प्रतिबिंब कैसे बनता है, या फिर लेंस के द्वारा प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, उसका साइज क्या होगा, उसके बारे में याद रखिएगा। लेंस में पढ़ रहे हो, वहाँ पे हम लोग दर्पण में पढ़ रहे थे, ठीक है। तो सबसे पहले इसके नीचे कुछ बात लिखेंगे, एरो देकर लिखेंगे, लेंस में प्रतिबिंबों की स्थिति, लेंस में प्रतिबिंबों की स्थिति कॉमा प्रकृति तथा साइज, तथा साइज दो लेंसों में बनता है, दो लेंसों में बनता है। पहला का नाम लिखिएगा, दो लेंसों में बनता है भाई, कौन कौन सा लेंस है। पहला में लिखिएगा उत्तल लेंस द्वारा, उत्तल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब। दूसरा लिखिएगा अवतल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब, ठीक है। यानी कि अब हम लोग जो सीख रहे हैं लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब, प्रतिबिंबों का बनना, तो लेंस जो है कितने तरह का लेंस, कौन-कौन सा लेंस से प्रतिबिंब बनता है, जैसा कि आप जानते हैं दर्पण वाला केस को आप याद कीजिए ना, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा। कैसे हम लोग सीखे कि उत्तल दर्पण में कहाँ कहाँ बनता है, अवतल दर्पण में कहाँ कहाँ बना, तो उसी तरीके से अब हम लोग जो प्रतिबिंब का साइज या प्रकृति या स्थिति जो देखेंगे ना, वो दोनों में देखेंगे। एक उत्तल लेंस वाला का, देखिए यहाँ पे बाई मिस्टेक हो गया, उलल लिखा गया है, तो तनी मनी मिस्टेक हुआ हड़बड़ में, तो इसको उत्तल बना लीजिए, उत्तल लेंस। तो हम कहना ये चाह रहे हैं कि लेंस द्वारा जो बना प्रतिबिंब होता है वो दोनों में बनता है, उत्तल लेंस में भी और अवतल लेंस में भी। तो चलिए अब हम लोग सीखते हैं सबसे पहला टॉपिक को, उत्तल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब, उत्तल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब, प्रतिबिंब, उत्तल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब। अब उत्तल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब को समझने के लिए आप पहले टेबल बनाइए। एक तरफ क्या लिखिए, एक तरफ लिखिए बिंब की स्थिति, और जानते हैं ना बिंब माने कुछ होता है वस्तु, ठीक है, बिंब माने वस्तु, वस्तु की स्थिति, एगो टेबल बनाइए। फिर दूसरा टेबल बनाइएगा प्रतिबिंब की स्थिति, यानी कि प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, प्रतिबिंब की स्थिति। और अब की बनाइएगा प्रतिबिंब का साइज, प्रतिबिंब का साइज, साइज का माने आकार, ठीक है। और अब की बनाइएगा प्रतिबिंब का प्रकृति, प्रतिबिंब का प्रकृति, प्रकृति का मतलब कौन सी, कि अवास्तविक होगा कि आभासी होगा, ये चीज एक टेबल बना लेना है, ठीक है। और जैसा कि आप जानते हैं उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण में होता है, वैसे ही उत्तल लेंस के द्वारा हम लोग इसका सीखेंगे कि इसमें कितना कितना बनता है। तो पहला सीखेंगे कब लिखेंगे, पहला अनंत पर, यानी कि वस्तु कहाँ रहेगा, अनंत पर रहेगा, तब प्रतिबिंब का स्थिति कहाँ बनेगा, प्रतिबिंब बनेगा F2 पर। जैसा कि हम आपको दिखाने का प्रयास कर रहे हैं, ये देखिए अवतल लेंस है, सॉरी उत्तल लेंस है। हम लोग चूंकि किस केस में काम कर रहे हैं, उत्तल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब में काम कर रहे हैं। तो सबसे पहले आप ये समझिए कि वस्तु कहाँ है, अनंत पर। तो अनंत किधर होता है, तो इधर अनंत है, इधर अनंत है। तो अनंत से जब प्रकाश की किरणें आएगी तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, यही है F2। तो आपको इसीलिए हम पहले लेंस के भाग में बता चुके हैं कि F1 क्या है, F2 क्या है। टू एफ वन और सी वन दोनों एक ही होता है, टू एफ टू और सी टू एक ही होता है। तो यहाँ पे हम यही सीख रहे हैं अभी कि वस्तु अगर अनंत पे रहेगा तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, यहाँ पे बनेगा। देखिए अगर हम अनंत पे रखते हैं वस्तु तो प्रतिबिंब उत्तल लेंस में F2 पर बनेगा, ये चीज लिखें। अब प्रतिबिंब का साइज क्या होगा, तो लिखिएगा अत्यंत छोटा, अत्यंत छोटा, और या में करके लिखिएगा बिंदु समान, यानी कि बिंदु की आकृति का, अत्यंत छोटे बनेगा या फिर बिंदु के समान। और कैसा बनेगा, तो वास्तविक और उल्टा बनेगा, ठीक है। तो ये पहला हम लोगों को कंप्लीट हो गया। ऐसे ही करके हम लोगों को छह टाइप का याद रखना होगा, समझ में आ रहा होगा। यानी कि अभी जो हम लोग टॉपिक पढ़ रहे हैं उत्तल लेंस द्वारा बनना प्रतिबिंब पढ़ रहे हैं, इसमें टोटल छह टाइप का है। पहला तो समझ गए कि अनंत पे रखेंगे तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, F2 पर। और F2 और F1 किधर होता है, क्या होता है, समझ में आ रहा है। F1 इधर होता है उत्तल लेंस में, दूसरे तरफ से F2 होता है। यहाँ पे C1 होता है एक तरफ, दूसरे तरफ C2 होता है, या फिर टू एफ वन भी बोल सकते हैं, टू एफ टू भी बोल सकते हैं। तो इसलिए हम आपको देखिए फिगर क्यों सामने हम रख के दिखा रहे हैं, ताकि आप डाइवर्ट नहीं हो, आप चीज़ों को समझिए कि F2 क्या है, अनंत क्या है, ठीक है। तो चलिए अभी हम लोग को फिगर का काम नहीं है, हम लोग को पहले इस टेबल को कंप्लीट करना, करना है। तो चलिए अब दूसरा में लिखेंगे। दूसरा में बिंब का अब कहाँ वस्तु को रख रहे हैं, तो अनंत और अनंत और सी वन, सी वन को हम लोग ब्रैकेट में टू एफ वन भी बोल सकते हैं। देखिए अनंत और सी वन, सी वन को ब्रैकेट में लिख दीजिएगा टू एफ वन, क्योंकि किताब में आपका जो है टू एफ वन का ही जिक्र किया है, सी वन का जिक्र नहीं किया है। इसलिए आप समझिए बातों को कि सी वन भी बोल सकते हैं, टू एफ वन भी बोल सकते हैं, ठीक है।
अनंत और सी वन के बीच, अनंत और सी वन के बीच। जब अनंत और सी वन के बीच रखेंगे यानी कि टू एफ वन के बीच रखेंगे तब प्रतिबिंब का स्थिति कहाँ होगा, तो यहाँ पे लिखिएगा एफ टू और सी टू, सी टू का मतलब टू एफ टू के बीच, एफ टू और सी टू, सी टू को ब्रैकेट में लिखेंगे टू एफ टू के बीच, और उसका प्रतिबिंब का साइज लिखेंगे सिर्फ छोटा। देखिए हम पहले में अत्यंत छोटा लिखे, इसमें छोटा लिखे, तो दोनों में अंतर है। अत्यंत छोटा का मतलब एकदम छोटा, और छोटा का मतलब इतना सारा भी हो सकता है, इतना सारा भी छोटा हो सकता है। तो यहाँ पे छोटा और यहाँ पे लिखेंगे वास्तविक और उल्टा, वास्तविक और उल्टा। देखिए अब की बार हम क्या बोल रहे हैं कि वस्तु को रखने वाले हैं अनंत और सी वन के बीच। तो जरा उत्तल लेंस दिखाते हैं। अनंत, अनंत तो इधर हो गया और सी वन के बीच यानी कि वस्तु रखेंगे यहाँ, समझ में आ रहा होगा। इधर हो गया अनंत और इधर हो गया सी वन यानी कि टू एफ वन के बीच रखेंगे। तो डियर स्टूडेंट्स आप देख पा रहे होंगे कि हम लोगों का जो प्रतिबिंब बन रहा है एफ टू और सी टू के बीच, तो एफ टू यहाँ है और सी टू यहाँ है, तो ये दोनों को बीच में बनेगा कहीं, समझ में आ रहा है। तो अभी इन चीज़ों को आप समझते चलिए कि आखिर एफ टू सी टू ये सब क्या है, है ना, क्योंकि हम इसका अभी हम लोग इसका डायग्राम अभी खड़ा कर रहे हैं, डायग्राम नहीं टेबल अभी बना रहे हैं। टेबल जब कंप्लीट हो जाएगा डियर स्टूडेंट्स तो हम लोग क्या करेंगे, इसका सबको एक रेखा चित्र द्वारा खींचेंगे कि आखिर कहाँ है, तो उसका प्रतिबिंब आखिर यहाँ क्यों बनेगा, है ना, उसका हम लोग आरेख खींचेंगे। फिलहाल दो गो टेबल कंप्लीट हो गया। अब आइए अगला सीखिए तीसरा टेबल, यानी कि दो टेबल हो गया कंप्लीट, तो अब आप तीसरा में लिखिए, यहाँ से हो गया दूसरा, अब लिखिए तीसरा। यहाँ जरा आप देख पा रहे होंगे ये हम टेबल बनाना चाह रहे हैं ताकि आपको प्रॉब्लम नहीं हो समझने में, उसी के नीचे हम बना रहे हैं। हाँ ठीक है, तो जैसा कि हम अभी बनाए, दूसरा आप लिख लिए, अब आप तीसरा लिखिए। तीसरा क्या, तो सी वन पर, सी वन, सी वन को आप लिखिएगा टू एफ वन पर, सी वन को हम क्या लिख सकते हैं, टू एफ वन। तो अब यहाँ पे बिंब का स्थिति में लिखिएगा सी वन या फिर टू एफ वन पर, तो यहाँ कहाँ बनेगा, तो सी टू पर, सी टू का मतलब टू एफ टू पर। देखिए अगर आप वस्तु को टू एफ वन पर रखिएगा यानी कि सी वन पर रखिएगा तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, सी टू पर बनेगा या फिर टू एफ टू पर बनेगा। अब प्रतिबिंब का साइज कैसा बनेगा, तो समान रूप, समान रूप यानी कि समान रूप का मतलब क्या होता है, जितना वस्तु का बड़ा होगा साइज होगा उतना ही प्रतिबिंब का भी साइज होगा। इसीलिए यहाँ लिखे हैं कि प्रतिबिंब का साइज कैसा होगा, तो समान रूप होगा। अब यहाँ पे कैसा बनेगा, प्रकृति कैसा होगा भाई, तो वास्तविक और उल्टा। देखिए, हम आपको याद भी करवा देना चाहते हैं और आप खुद से भी आपको याद भी करना पड़ेगा, क्योंकि बिना याद किए हुए कुछ काम चलेगा नहीं। तो तीसरा हो गया। चलिए आइए आगे देखते हैं चौथा नंबर। चौथा नंबर में है कि F1 तथा C1 के बीच, यानी कि ऐसे भी लिख सकते हैं कि C1, C1 का मतलब टू एफ वन और F1 के बीच। अगर हम C1 यानी कि C1 को टू एफ वन बोल सकते हैं और F1 के बीच रखेंगे तब हमें प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, तो ये बनेगा C2। C2 माने सॉरी C2 माने होता है कौन सी, तो C2 माने होता है two F two, C two माने टू एफ टू और अनंत के बीच, यानी कि जब हम लोग वस्तु को रखेंगे C1 पर, C1 और F1 के बीच, यानी कि टू एफ वन और F1 के बीच, तब हम लोगों का जो प्रतिबिंब बनेगा वो कहाँ बनेगा, C2 और अनंत के बीच। तो सब आपको हम फिगर में दिखाएंगे कि C2 और अनंत किधर हुआ, तो C2 यहाँ हुआ, उसका अनंत इधर हुआ, C2 और अनंत के बीच, ठीक है। चलिए अच्छा, इसमें अगर बात किया जाए तो इसमें कैसा फिगर बनता है, तो इसमें बड़ा बनता है, यानी कि वस्तु से इसमें जो इमेज बनेगा वो बड़ा बनेगा, और इसमें भी बनेगा वास्तविक और उल्टा बनता है, इसमें भी वास्तविक और उल्टा लिख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे आते हैं पांचवा नंबर में। पांचवा नंबर में लिखिएगा F1 पर, F1 पर, F1 जान ही रहे हैं कि उत्तल लेंस में F1 कहाँ है, आपको हम पहले ही बता चुके हैं, फिगर भी बनवा चुके हैं। इसीलिए तो देखिए सब चीज़ जो है ना जुड़ा हुआ होता है। अगर आप इन चीज़ों को नहीं समझते हैं कि F1 कहाँ है, F2 कहाँ है, C2 कहाँ है, तो आपको ये समझ में नहीं आता कि F1 F2 होता कहाँ है उत्तल लेंस में। तो इसलिए हम पहले बता चुके हैं। तो अब हम लोग ये पढ़ रहे हैं कि अगर मान लिया जाए कि वस्तु को F1 पर रखेंगे, वस्तु को F1 पर रखेंगे तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, तो इसका बनता है अनंत पर, अनंत पर। और कैसा बनेगा साइज, साइज का अगर बात करें तो ये बनेगा बहुत बड़ा, बहुत बड़ा। देखिए बड़ा और बहुत बड़ा में अंतर है, तो यहाँ पे बहुत बड़ा, और जो प्रकृति बनेगा वो वास्तविक और उल्टा बनेगा, वास्तविक और उल्टा, ठीक है। तो इन चीज़ों को अच्छा से डायग्राम टेबल बनाइएगा, एक सारणी बनाइएगा। चलिए एक लास्ट पॉइंट पे आते हैं हम लोग, छठा पॉइंट, और ये लास्ट है उत्तल लेंस में। छठा कहाँ रखने वाले हैं, तो F1 तथा O के बीच। देखिए एफ वन तथा ओ, ओ को हम लोग बोलते हैं प्रकाशिक केंद्र। देखिए आप चीज़ों को आप अच्छा से समझिए, उत्तल लेंस में ए एफ वन है और ये ओ है, तो अब की बार में हम लोग वस्तु को कहाँ रख रहे हैं, एफ वन और ओ के बीच जब वस्तु को रखेंगे तब हम लोगों का इसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, इसके बारे में हम लोग अभी बात कर रहे हैं। तो एफ वन और ओ का बीच, ओ का मतलब समझ रहे हैं ना, ओ का मतलब प्रकाशिक केंद्र, प्रकाशिक केंद्र के बीच अगर वस्तु को एफ वन और ओ के बीच रखेंगे तो हम लोग यहाँ पे जो प्रतिबिंब की स्थिति होगा तो यहाँ लिखेंगे जिधर वस्तु रहता है उसी ओर प्रतिबिंब बनता है और बड़ा प्रतिबिंब बनता है, बड़ा प्रतिबिंब बनता है। तो यहाँ पे ये चीज़ लिखना बहुत ज़रूरी है, यानी कि आप देख पा रहे होंगे कि अगर हम किसी वस्तु को एफ वन और ओ के बीच अगर यहाँ पे वस्तु रखे हैं तो इसका जो प्रतिबिंब होगा ना इधर ही कहीं बनेगा, यानी कि जिधर वस्तु रखे हैं उधर ही बनेगा। और कहाँ कहाँ पे बनेगा तो बड़ा बनेगा, ठीक है। ये यहाँ पे बड़ा लिख दिए तो कोई बात नहीं है, यहाँ पे लिख दीजिएगा बड़ा, यहाँ पे भी बड़ा लिख सकते हैं और यहाँ पे भी लिख दिए हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यहाँ पे जो बनेगा एक ही केस बनता है जहाँ पे आभासी और सीधा बनता है। तो आज आपको ये काम करना है ईमानदारी पूर्वक से, ईमानदारी पूर्वक से इस पूरा टेबल को आपको याद कर लेना है, ठीक है। अच्छा से देखिए चीज़ों को, क्योंकि ये है उत्तल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब। अगर ये आपको अगर अच्छे से याद हो जाएगा तो अगले क्लास में जो हम लोग डिस्कस करेंगे इसका आरेख खींचने के लिए, इसका आरेख का मतलब इसका डायग्राम, इसका ग्राफ खींचेंगे, और ग्राफ आपको तभी समझ में आएगा जब इन चीज़ों को आप याद रखेंगे कि क्या होता है भाई अनंत, क्या होता है एफ टू, क्या होता है, कहाँ होता है सी वन, कहाँ होता है सी टू, कहाँ होता है ओ प्रकाशी केंद्र। तो ये सब आपको खुद याद रहना चाहिए कि कहाँ पे वस्तु रखेंगे तो कहाँ पे उसका प्रतिबिंब बनेगा। तो सबसे पहले आप ये देखिए, चीज़ों को याद करना बहुत आसान है, बशर्ते आपका मन से होना चाहिए सब कुछ। पहला तो प्रकृति में देखिए तो सब केस में वास्तविक उल्टा, वास्तविक उल्टा, वास्तविक उल्टा है। एक ही ऐसा केस है जो आभासी और सीधा बनता है, वो कब? जब एफ वन और ओ के बीच होता है तब। तो देखिए एफ वन और ओ यहाँ है, एफ वन और ओ उत्तल लेंस में ही ना होता है, अगर यहाँ रखेंगे तब जाकर हम लोगों को क्या बनता है, तो आभासी और सीधा। तो आप इसको एगो छांट दीजिए, और इसमें आप याद रखिएगा कि प्रतिबिंब कहाँ बनता है, तो जने वस्तु रखते हैं ना उधर ही। अगर मान लिया जाए कि वस्तु हम लोग यहाँ रखे हैं तो लेंस से इधर किधर भी प्रतिबिंब बनेगा, जिधर हम लोग वस्तु रखेंगे उधर ही। और बात रहा कि अनंत पे रखेंगे तो F2 पर बनेगा, अत्यंत छोटा बनेगा। अनंत और C1 के बीच, अनंत और C1 का मतलब देखिए इधर हो गया अनंत, यहाँ हो गया C1, अगर ये दोनों के बीच में रखेंगे तब कहाँ बनेगा। तो इन चीज़ों को आपको ईमानदारी पूर्वक से आपको याद करना होगा। अगर आप इन चीज़ों को याद कर लेते हैं तो अगले दिन हम लोग सीखेंगे कि उत्तल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंबों का आरेख, आरेख हम लोग पढ़ेंगे, वो अगले दिन पढ़ेंगे। आरेख का मतलब डायग्राम, कि आखिर क्या वजह है, क्या कारण है कि अगर अनंत पे रखते हैं तो F2 पे ही बनता है, कुछ तो वजह होगा। उसका किरण आरेख को देखेंगे। अनंत और C1 के बीच रखेंगे तो आखिर F2 और C2 यानी कि 2F2 के बीच बनता है, ये क्यों बनता है, कैसे बनता है, उसके आरेख को सीखेंगे, ठीक है। तो उस आरेख को आप पेंसिल से ड्रॉ कीजिएगा हर एक, तो इसका छः टाइप्स का है तो छः भी फिगर बनेगा उत्तल लेंस में। तो कल हम लोग डिस्कस करेंगे कि उत्तल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब का आरेख कैसा होता है। तो आज आपको ये छः टाइप्स का जो है याद कर लेना है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक धन्यवाद।